हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे basic Gyan यूट्यूब चैनल पर। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा विटामिन।
तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि विटामिन का हमारे शरीर में क्या कार्य होता है। तो जो विटामिन होते हैं वह हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता लाते हैं। क्या करते हैं? रोगों से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। यह विटामिन का कार्य होता है। और जो हमारा शरीर है उसमें लगभग तेरह विटामिन की आवश्यकता होती है। कितने विटामिन की? तेरह प्रकार के विटामिन की आवश्यकता होती है। अब बात आती है कि जो विटामिन है उसकी खोज किसने की है? तो जो विटामिन है उसकी खोज सी फंक ने की। किसने की? सी फंक ने विटामिन की खोज की है। ये महत्वपूर्ण फैक्ट है कि विटामिन की खोज ये अक्सर एग्जाम में आता रहता है कि विटामिन की खोज किसने की, तो सी फंक ने विटामिन की खोज की है। अब जो विटामिन होते हैं वह बता देते हैं, जो विटामिन है विटामिन कितने प्रकार के होते हैं। जो विटामिन है विटामिन ए और बी कॉम्प्लेक्स। जो बी है विटामिन उसकी एक फैमिली होती है, बी वन बी टू इस प्रकार से उसकी एक फैमिली होती है। Vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, इस इतने प्रकार की कुल मिलाकर के तेरह विटामिन हो जाते हैं। अब हम विटामिन को घुलनशीलता के आधार पर वर्गीकृत करेंगे। तो घुलनशीलता के आधार पर विटामिन कितने प्रकार के होते हैं? तो विटामिन दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं विटामिन? दो प्रकार के होते हैं। जो पहला प्रकार होता है वह होता है जल में घुलनशील। जो जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन, इन दो प्रकारों में हमने विटामिन को बांटा है। जो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं वह होते हैं विटामिन बी और विटामिन सी होते हैं। और जो वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं विटामिन के, डी, ई और ए, ये हमारे वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। इनको याद करने की एक ट्रिक होती है कि अगर हम विटामिन वसा में घुलनशील विटामिन या, याद करेंगे तो उसको हम कीड़ा नाम से, के ई डी ए, कीड़ा नाम से हम उन्हें याद कर सकते हैं। जो कीड़ा होता है वह वसा में घुलनशील होता है और बाकी का जो बचा बी और सी वह जल में घुलनशील होता है। इस प्रकार से हम इन्हें याद कर सकते हैं। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अब हम देखेंगे विटामिन के जो साइंटिफिक नेम होते हैं उन्हें देखेंगे। जो ये यहाँ पर हमने विटामिन लिखे विटामिन लिखे हैं और यहाँ पर उनके साइंटिफिक नेम लिखे हैं। तो जो विटामिन ए है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? रेटिनॉल। क्या होता है? विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या होता है? रेटिनॉल होता है। अब जो विटामिन बी है उसका क्या होता है? थायमिन होता है। विटामिन बी का जो साइंटिफिक नेम है वह होता है थायमिन। अब बी की एक फैमिली होती है उसे हम अलग से पढ़ेंगे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम यहाँ पर यहाँ पर बस ये सैंपल सैंपल वाले आपको बता देते हैं। बी की जो फैमिली है वो अभी नेक्स्ट में हम आगे देखेंगे। और विटामिन जो सी है उसका जो केमिकल नेम होता है वह होता है एस्कॉर्बिक एसिड। क्या होता है? Ascorbic acid.
और देख लेते हैं जो विटामिन डी है उसका रासायनिक नाम क्या होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है। क्या होता है? कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का। और विटामिन के का होता है फिलोक्विनोन। क्या होता है? फिलोक्विनोन विटामिन के का साइंटिफिक नेम होता है। अब ये हो गए हमारे विटामिन के नेम। अब देख लेते हैं हम जो बी की फैमिली है उसके नाम हम देख लेते हैं। तो जो बी वन है उसका नाम होता है थायमिन। बी वन जो विटामिन होता है उसका नाम होता है थायमिन और बी टू का होता है राइबोफ्लोविन। क्या होता है? राइबोफ्लोविन। विटामिन सी का साइंटिफिक नेम होता है नियासिन। क्या होता है? नियासिन विटामिन सी का साइंटिफिक नेम होता है। अब देख लेते हैं बी फाइव। जो बी फाइव होता है उसका होता है पेंटोथेनिक अम्ल। क्या होता है? पेंटोथेनिक एसिड कहते हैं। और जो विटामिन सी बी सिक्स है, विटामिन बी सिक्स है उसका रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। क्या होता है? पायरिडॉक्सिन होता है विटामिन सी का साइंटिफिक नेम। और vitamin seven, vitamin B seven होता है उसका साइंटिफिक नेम होता है बायोटीन। क्या होता है? बायोटीन विटामिन बी सेवन का साइंटिफिक नेम। अब देख लेते हैं विटामिन बी नाइन। जो विटामिन बी नाइन है उसका साइंटिफिक नाम फैलिक अम्ल होता है। क्या होता है? फैलिक अम्ल या फिर फैलिक एसिड बोलते हैं। और विटामिन बी ट्वेल्व होता है उसका रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन। क्या होता है? साइनोकोबालामिन। अब ये होगा हमारी बी की फैमिली हो गई। हमने आपके लिए विटामिन जो होते हैं उनके सारे विटामिनों के हमने आपको साइंटिफिक नेम बता दिए हैं। अब अगली वीडियो में हम विटामिन से जो उनकी कमी से जो रोग होते हैं उनके बारे में और विटामिन की हमें किस चीज से प्राप्त होते हैं हम उस बारे में अगली वीडियो लाएंगे। तब तक के लिए थैंक यू. और आपके लिए हमने कुछ क्वेश्चन चूज किए हैं, आप उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना। इसी वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन है तो आपके क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है विटामिन ए ए का साइंटिफिक नेम क्या है? जो विटामिन ए है उसका साइंटिफिक नेम क्या है, इसका कमेंट बॉक्स में आंसर देना। और विटामिन की खोज किसने की थी उनका नाम भी आप कमेंट बॉक्स में लिख करके देना। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.